बिसमिल्ला इर्हमान रहीम, आसलाने को वियर्स, आज हम बनाने चाहरे हैं ग्रिल चीज सैंड़िच, ग्रिल चीज सैंड़िच बनाने के लिए जो इंग्रिडियन रिक्वाइड हैं, उन्हें सबसे पहले हमें चाहिए चैडर चीज, इसको मैंने खुर्श कर लिया है, नेक् इसको आपने बटर रगा लेना है, बटर की क्वाइंटिटी थोड़ी ज्यादा रखनी है, आपने, प्रॉपर सब कॉर्नर पे, बटर लगा लिया है, एक टिप याद रखीगा कि बटर लगाने के लिए, बटर को माइकोवे में तो से मेल्ट कर लें, ताकि आपको इसको अप्लाय करना एजी हो जाए, अब आपने ब्रेट का एक स्टाइस देने, आप देखें इसकी बटर बड़ी साइड है, मैंने इसक इसको टर्न करके इस ता से रखना है, और इसके उपर चीज प्रेट करनी है, इसके बाद आप सेकंड स्लाइस आफ प्रेट लेंगे, और इसमें भी जो बटर वारी साइड है, उसको आपने, उपर रखना है, और विदाउट बडर साइड को आपने चीज के साथ, आप इसी तरह से, दुस्से सेंड़िच के लिए भी हम वही स्टेप्स फालो करेंगे, कुछ लोग चीज ज्यादा अपसंद करते हैं, तो आप अपने चॉइस के मताबर जितनी आप चाहें, इसमें चीज आइड कर सकते हैं, अब हम एक पैन लेंगे, या आप नॉस्टिक पैन भी रे सकते हैं, अब हम इसमें बहुत केरफुली आपने सेंड़िच को ठाना है, इसमें प्लेस कर रहा है, आप एक वक्त में एक सेंड़िच को भी दे सकते हैं, अगर आप तवे पर फ्राइ करें, इंफेक ये फ्राइन नहीं है, बटर हमें लगाया है, बस इसको तो आपने तब तक पकाना है, चब तक ये आपकी ड्रेट क्रिस्पी ना होते हैं, करेंगे, तक चीज मेल्ट होने के साथ या आपके स्लाइस, चीज के साथ मेख सकते हैं, हम बहुत इत्यात के साथ हम इनकी साइड को चेंज करेंगे, याद है कि आपने फ्रेम मीडियम लो रखना है, करेंगे, चीज इसमें से अभी फुल मेल्ट नहीं हुई, उसके निकलने के चांसे होते हैं, बहुत आराम से इसको आपे टोई करना है, इनको कॉंट्री से आपने आगे पीचे मुफ करते रहना है, अब देखें इनका कलर कितना प्यारा बोल्डन सा चेंज हो रहा है, अब एक पफे रामिन की साइट को टर्न करेंगे, आप देखें चीज मेल्ट हो चुकी है, इसको परटना एजी है, आप इसको हाथ लगा के देख सकते हैं, कि यह क्रिस्पी कोटिंग सी आपको फीड होगी, इसका मत्तब है कि आपके सैंविच इस रेडी हैं, अब हम इनको डिशाउट कर लेंगे, देख सकते हैं, आपके प्रिडल चीज सैंविचेज, इस रेस्पी को जरूर ट्राइए कीजिएगा, बहुत ही ईजी और बहुत ही निट्रिशिस रेस्पी है, हासवा बच्चों के लिए, बहुत ही अच्छी चीज है, इसको जरूर ट्राइए करें, थेम्क्यू अल्हा आपके साथ।